दिलवालों के शेहर दिल्ली में एक बार फिर जश्निया दग हिस्सा बने हिंदुस्तान के सबसे बड़े लिटररी जश्न का एक नजब है एक मनज़र है एक मनज़र दिखाने की कोशिश है जब कोई हमारे जंदगी से चला जाता है उसके बाद की अगले दिन उसका जोश सुभा होती है वो कैसी होती है तो थोड़ा रिलेट कीजिएगा नजब का उन्वान है आज सुभा कुछ अलग थी आँखें बंद थी नींद बेघर थी सपने तूटे हुए से गए बिखर थे आज सुभा कुछ अलग थी कान ख्वाहिश कर रहे थे जिस आवास की वो आहट वो मंज़र वो खट-खट और थी हाथ सुभा कुछ अलग थी बर्सा था रात भर आसमान संग मेरे वो गीले तकिये पर निशान कुछ बने थी हाथ सुभा कुछ अलग थी आज खिड्की पर से परदा हटा हुआ सथा था ता शाद सुभा कुछ अलग थी तारे डून रहा था पर रात सुभा कुछ अलग थी आज बालकनी में उसका भूतर की जोड़े में से एक नहीं था शायद वो सो रहा था रात की तुफान ने उसका घड़ भी उजार दिया था सोया नहीं था वो रात पर रात सुभा कुछ अलग थी वो बारिश के बाद धरती की सौंधी सौंधी खुश्पू आती है न वो भी नहीं थी न जाने कहां खोस ही गई थी आज सुभा कुछ अलग थी वो पौदे जो ओसकी बूंदों से खिल उटते थे पानी देने के बाद भी मुर्जाई से पड़े थी आज सुभा कुछ अलग थी वो कटपुतली का जोड़ा जो दर्वाजे की किनारी ठंगा होता है उसमें कोई हलचल न थी हाथ में जो बासूरी थी वो नीचे पड़ी थी आज सुभा कुछ अलग थी हाँ कुछ कमी थी बिखरी से जिंदगी सुभा भी रात जैसी अंधेरी लग रही थी जल्दी तो नहीं उठ गई थी कहीं मैं आज घड़ी में समय तो सही था पर आज सुभा कुछ अलग थी बहुँ शुक्रिया कुछ अलग तो सही छया चका थी कुछ बहुआ धुँ झाज सुभा